हेलो दोस्तों, welcome to new video. दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत स्पेशल होने वाले हैं। इस वीडियो पर मैं इन स्ट्रीम एड सेटअप के बारे में कंप्लीटली बात करने वाला हूँ। अगर आपका इन स्ट्रीम एड सेटअप में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर लोग छोटा मोटा गलती करते रहते हैं, उसी के वजह से उसका इन स्ट्रीम एड्स रिव्यू में जाकर भी वापस आ जाते हैं या मोनेटाइजेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाते हैं। तो ये सब गलती आपको नहीं करना है और क्या करोगे तब जाके आपका इन स्ट्रीम एड्स जो रिव्यू में जाकर भी 24 घंटे में आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा, ये आप इस वीडियो से सीख पाओगे। आपको सिर्फ एक ही काम करना होगा, वीडियो के एंड तक मन लगाकर देखना होगा और मैं क्या-क्या बोल रहा हूँ, क्या-क्या कर रहा हूँ, सब कुछ आपको नोटिंग करना होगा या आप याद भी रख सकते हो। एक Facebook page का इन स्ट्रीम एड्स को ऑन करने के लिए चाहिए 5000 फॉलोअर्स और 60,000 वॉच टाइम, वो भी लास्ट दो महीने के अंदर, यानी कि लास्ट 60 डेज में। जब कंप्लीट हो जाता है तब फेसबुक के तरफ से एक नोटिफिकेशन या आपका पेज में मोनेटाइजेशन सेक्शन में ऐसे एक ऑप्शन आता है इन स्ट्रीम एड सेटअप, और वहाँ पर जो बेसिक क्राइटेरिया आपको एलिजिबल कंट्री में आपको रहना चाहिए या आपका कंट्री एलिजिबल होना चाहिए, क्योंकि इन स्ट्रीम एड सब कंट्री में अभी तक अवेलेबल नहीं हुआ है। दोस्तों Facebook page का इन स्ट्रीम एड्स या प्रोफाइल का इन स्ट्रीम एड्स पर सेटअप करने के बाद रिव्यू में जब भेजोगे, उसका फॉर्म आप कैसे फिलअप करोगे, सही तरीका क्या है, कैसे आप करोगे, तब जाके वो 24 घंटे के अंदर आपका मोनेटाइजेशन एनेबल हो जाएगा। सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। अभी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करूंगा और आपके सामने इन स्ट्रीम एड्स के लिए एक पेज को रिव्यू पर भेजूंगा। मैं क्या क्या कर रहा हूँ आप देखिए और नोट कर लीजिए। दोस्तों इन स्ट्रीम एड सेटअप करने के लिए पहले आप गूगल में जाइए और कंप्यूटर से आप फेसबुक का जो मेटा बिजनेस सुइट है उसको लॉग इन कीजिए। अगर आप मोबाइल से करना चाहते हो तो मोबाइल का जो ऐप्स है वहीं से आपको दिखने को मिलेगा स्टाफ सेटअप का ऑप्शंस। तो मैं कंप्यूटर से दिखा रहा हूँ, इसका स्टेप्स एक ही है, सिर्फ फ़र्क है मोबाइल या कंप्यूटर। ए, मेरे सामने दो ऑप्शंस अवेलेबल है इन स्ट्रीम एड्स और सब्सक्रिप्शंस का, आपके सामने चार भी अवेलेबल हो सकते हैं। तो फिलहाल अभी इन स्ट्रीम एड्स का जो सेटअप है उसको स्टार्ट करना है। तो उसको स्टार्ट करने के लिए सेटअप वाला जो ऑप्शन है वहाँ पर आप टैप कीजिए या क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका पेज का नाम और दो ऑप्शंस है, review terms, agree to terms and conditions, और सेकंड जो है सेटअप पे आउट अकाउंट। तो पहले आपको इसका रिव्यू टर्म्स को एक्सेप्ट करना होगा। तो पहले आप उसको एक्सेप्ट कीजिए और यहाँ पर बहुत कुछ लिखा हुआ है, आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो।
और नीचे कॉर्नर में, राइट साइड कॉर्नर में कंप्यूटर में आपको देखने को मिलेगा स्क्रॉल टू कन्फर्म, या मोबाइल से कर रहे हो तो मोबाइल में भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एग्री टू टर्म्स, उसके बाद जैसे उसको आप टिक कीजिएगा, कंप्लीट कीजिएगा, यानी कि एक्सेप्ट कीजिएगा, तो आपका दूसरा जो ऑप्शन है वो एनेबल हो जाएगा, सेटअप अकाउंट। तो अब बारी आती है आपको आपका अकाउंट सेटअप करने का। तो सेटअप करने के लिए उसको आप एक्सेप्ट कीजिए, वहाँ पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा एक पेज आ जाएगा, you can add a PayPal और bank account to associate with this page. यहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगा कैसे बैंक अकाउंट ऐड करना है, पे आउट अकाउंट सेटिंग करना। तो उसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन में जाओ, राइट साइड कॉर्नर में आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा एक विंडो ओपन होगा और यहाँ पर आपके लिए वो मांग रहा है set up pay out account. Let's start with basics. यहाँ पर जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आपको फर्स्ट जो आपका नेम है, फर्स्ट नाम, आपको फर्स्ट नाम यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। टैक्स डॉक्यूमेंट से स्टेप बाय स्टेप आपको करना होगा। पहले आप यहाँ पर अपना फर्स्ट नाम दीजिए, उसके बाद आपका सरनेम दीजिए, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, आपका जो पैन कार्ड या आधार कार्ड में जो आपका यहाँ पर देना चाहते हो टैक्स डॉक्यूमेंट पैन कार्ड में, आपका वही डेट ऑफ बर्थ दीजिए। इधर उधर गड़बड़ मत कीजिए, इधर उधर होगा तो आपका सब कुछ पॉपआउट हो जाएगा। और कंट्री, आप जिस कंट्री से बिलोंग करते हो उस कंट्री का आप यहाँ पर नाम लिखो। जब ये सब करोगे तब ध्यान देकर कीजिएगा, थोड़ा इधर उधर होगा तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा और एंटर बिजनेस इन्फो, आपका कंट्री के नीचे एक ऑप्शन है बिजनेस टाइप। तो ये जो टाइप होगा आपका इंडिविजुअल होगा, ठीक है। बहुत सारा अलग अलग ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा, जैसे individual, partnership, joint ventures, LLC, public corporation, private corporation, government corporation, non profit. तो आपको यहाँ पर भरना है इंडिविजुअल। इंडिविजुअल भरने के बाद आपको नेक्स्ट करना होगा और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर enter your information, personal information मांग रहा है, तो यहाँ पर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको भरना होगा। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको क्या भरना होगा, जो आपका नाम वगैरह है वो ऑटोमेटिकली ले लेगा, ठीक है। आपका डेट ऑफ बर्थ भी ले लेगा और होम एड्रेस जो है आपका विलेज, पोस्ट है या आपका सिटी जो भी है आपको सही सही भरना होगा। आपका आधार कार्ड में जो भी लिखा हुआ है देखकर आप ठीक से लिखिएगा, ठीक से टाइप कीजिएगा, थोड़ा भी इधर उधर कीजिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा।
तो पहले आपका नाम, उसके बाद सरनेम, उसके बाद आपका विलेज या आपका एड्रेस, आपका डिस्ट्रिक्ट, आप कौन सा स्टेट से हो, पोस्टल कोड, फ़ोन नंबर मांगेगा। उसके बाद अपना ईमेल एड्रेस, जिस एड्रेस से आपका जो जो आईडी है वो ओपन है, उस ईमेल एड्रेस आपको लिखना होगा। और जो टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर है ये है आपका, इंडिया में कहा जाता है इसको PAN number, permanent account number. तो यहाँ पर आपको पैन नंबर लिखना होगा। और उसके बाद नीचे है वैट जीएसटी, यहाँ पर वैट जीएसटी आपको देने का कोई ज़रूरत नहीं है, वो ऑप्शनल है, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा आपको अंडर पेनल्टीज जो ऑफ इंजरी का ऑप्शंस है तो वहाँ पर आप क्लिक कीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपका जो दूसरा एक विंडो आपके सामने ओपन होगा और वहाँ पर मांगेगा choose how did you get paid. तो मैन्युअली लिंक बैंक अकाउंट पर आपको टैप करना होगा। अगर आप पेपल ऐड करना चाहते हो तो पेपल भी आप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं बैंक अकाउंट के बारे में बात करने वाला हूँ। तो पहले आप अपना कंट्री का नाम दीजिए, फर्स्ट बॉक्स में आपका कंट्री लिखिए। उसके बाद दूसरा जो है वहाँ पर आप जिस नाम से, जिसका नाम का बैंक अकाउंट आप ऐड करना चाहते हो उनका नाम लिखो, बैंक होल्डर नेम। यहाँ पर थोड़ा बहुत वक्त लगेगा, ठीक है। तो अकाउंट होल्डर नेम का उनका नाम लिखिए। उसके बाद बैंक का स्विफ्ट कोड, स्विफ्ट कोड आपको कहाँ से मिलेगा? जिस बैंक से, जिस बैंक का आपका अकाउंट है उसी बैंक का स्विफ्ट कोड आपको देना होगा। शायद आपका एसबीआई का है तो एसबीआई का दीजिए। अगर आपको मालूम नहीं है तो बैंक में जाकर पूछ सकते हो या गूगल में आप गूगल भी कर सकते हो। तो एसबीआई का एक एड्रेस मुझे चाहिए तो मैं वहाँ पर मेरा बैंक का हेड ऑफिस का नाम लिख के सर्च कर सकते हो। यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत समय लग सकता है। अगर आपको मालूम नहीं है तो गड़बड़ मत कीजिए, पूछ कर आप ये काम कीजिए, किसी से पूछिए। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर, आपका जो खाते का नंबर है वो खाता वाला नंबर यहाँ पर आप टाइप कीजिए। उसके बाद आप लिंक पे आउट मेथड में आप क्लिक कीजिए। राइट साइड कॉर्नर में जो लॉक वाला बटन है वहाँ पर आप क्लिक कीजिए। वो करने के बाद ये लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद ऐड योर टैक्स इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, तो आपका जो टैक्स इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर आपको ऐड करना होगा। अगर आपका भरा हुआ है तो अब आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हो, ऑटोमेटिकली ले लेगा। ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन, तो आपका जो आईडी है उसी आईडी से वो आपका जो टैक्स इन्फो है वो वहाँ पर कंटिन्यू हो जाएगा और वहाँ पर ऐड हो जाएगा। जो भी यहाँ पर आप करने जा रहे हो, कर रहे हो, वो अपना ओरिजिनल आईडी के हिसाब से ही होगा, ठीक है। एक बार सेटअप कीजिएगा तो आपका अकाउंट के लिए वो सेटअप हो जाएगा, वो वाला बैंक वाला सेटअप हो जाएगा। दूसरे पेज के लिए आप दूसरा अकाउंट भी डाल सकते हो, लेकिन सेटअप आपका एक ही बार करने से हर एक पेज के लिए वो हो जाता है। दोस्तों अपना अकाउंट से आप कंटिन्यू कीजिए और टैक्स इन्फॉर्मेशन आप ऐड कीजिए। टैक्स इन्फॉर्मेशन का जो आपका what is your tax classification जो है वो आपका इंडिविजुअल ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो है आपसे पूछ रहे हैं are you US citizen, जो दूसरा ऑप्शन से आपको करना होगा नो। तीसरा जो ऑप्शन है are you acting as an intermediary intermediary agent, आप किसी दूसरे का पेमेंट अपने खाते में ले रहे हैं, आप मिडिल मैन हो, आप नहीं हो, तो यहाँ पर आप सिंपली नो करो, ठीक है। पहला वाला इंडिविजुअल, दूसरा वाला नो, तीसरा वाला भी नो। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर जाना होगा। नेक्स्ट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर टिन नंबर यानी कि टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर यानी कि पैन नंबर आपको देना होगा, वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। और कंट्री सिटीजनशिप अपना पहले आपका नाम देना होगा, उसके बाद कंट्री सिटीजनशिप आप इंडिया से बिलोंग करते हो या पाकिस्तान से, श्रीलंका से, जहाँ से भी आप बिलोंग कर सकते हो या बांग्लादेश से, अपना कंट्री का नाम यहाँ पर आप सिलेक्ट करो। उसके बाद जल्दबाजी नहीं करना है, धीरे धीरे काम करो। उसके बाद नेक्स्ट में जाओ। नेक्स्ट पर जाने के बाद यहाँ पर आपको अपना टैक्स इन्फॉर्मेशन इंटरव्यू एड्रेस देना होगा। पहला आपका जो कंट्री ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। दूसरा जो है एड्रेस लाइन, आपका एड्रेस जो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट है पहले आप टाइप कर चुके हो वो उसको रहने दो। दूसरे लाइन में आप अगर कुछ ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। आपका पोस्ट नेम, आपका थाना, आपका डिस्ट्रिक्ट, जो कुछ भी करना चाहते हो आप कर सकते हो। बाद में आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो सिटी, आपका स्टेट, जिप कोड यानी कि आपका पिन कोड, सब कुछ अवेलेबल है। उसके बाद आप इसको नेक्स्ट कर सकते हो। नेक्स्ट करने के बाद आपका ऐड योर मेलिंग एड्रेस, आपका मेलिंग एड्रेस शो होगा। और जो यहाँ पर शो हो रहा है, यहाँ पर पूछे जा रहा है सेम एज परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पर टिक करो। अगर कुछ अलग है तो which mailing address should I use, तो वहाँ पर आपको क्लिक करके चेंज करना होगा। और नेक्स्ट में जाओ, आपको चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है, सब कुछ पहले से फिलअप कर चुके हो। और नेक्स्ट पर जाने के बाद आपके सामने ऐसा एक विंडो आएगा, आपके सामने tax information, provide additional details retail relating to your services. तो आप यूएस से बाहर हो, आप यूएस से बाहर कंट्री से हो तो location of where services are or will be physically performed, तो यहाँ पर आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ज़ीरो परसेंट ऑफ सर्विसेज, तो यहाँ पर ज़ीरो परसेंट आपको क्लिक करने के बाद, सिलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर जाना होगा। नेक्स्ट पर जाने के बाद का ऐसा ऑप्शन आएगा और जो मैं सिलेक्ट करके रखा हो वो भी आप सिलेक्ट कीजिए और सर्टिफाई that वहाँ पर आप क्लिक कीजिए और नीचे में अपना सिग्नेचर टाइप फुल नेम, यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना होगा और वो जो करना होगा पेन से नहीं, आपको यहाँ पर अपना ओरिजिनल नाम लिखना होगा, डिजिटल सिग्नेचर। तो अपना फुल नाम यहाँ पर आप इंटर कीजिए। एंट्री करने के बाद आपको आपका जो डेट है उसको आपको चेंज नहीं करना है, ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है, ठीक है। नेक्स्ट कीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने रिव्यू एंड सबमिट का टैक्स इन्फॉर्मेशन का एक फॉर्म आ जाएगा, W eight B N form. और ये फॉर्म पर जो भी लिखा हुआ है आप गौर से इसको आप चेक कीजिए। अगर कुछ गलती है तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो, अगर कुछ प्रॉब्लम है, अगर प्रॉब्लम नहीं है तो यहाँ पर आप रिव्यू करके सिंपली आप इस फॉर्म को सबमिट फॉर्म कर दीजिए। जैसे ही सबमिट कर दोगे तो आपका जो ये जो नेक्स्ट विंडो है ऐसे ही your tax information is complete, tax profile ये कंप्लीट हो जाएगा। एक विंडो नया ऐसे ओपन आएगा और पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो, अपडेट भी कर सकते हो। और डन करने के बाद यहाँ पर दूसरा जो सेटिंग्स था पहले वाला सेटअप पे अकाउंट, उस विंडो में जाओ और आपका पे आउट टैक्स पे आउट सेटिंग हो चुका है। उसके बाद इस ऑप्शन में आप इसको डन कर दो। जैसे ही डन कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा एक विंडो आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ डन करना है और सबमिट रिव्यू दोनों देखिए, दोनों ऑप्शंस एक्सेप्टेड हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। तो सबमिट फॉर रिव्यू के लिए आप भेज सकते हो। Your submission has been received. दोस्तों रिव्यू में भेजने से पहले आपका Facebook page या प्रोफाइल के लिए आपको क्या-क्या करना होगा, आप ये सब पॉइंट को भी आप नोटिंग कर लीजिए। अगर आपका Facebook page copy paste video से मोनेटाइज हुआ है, उसका क्राइटेरिया कंप्लीट हुआ है, तो रिव्यू में भेजने से पहले आपका जितना सारा कॉपी पेस्ट वीडियो है, दूसरे का वीडियो है, वो सब वीडियो को आपको डिलीट करना है, सब के सब आपको डिलीट करना होगा। आपके पेज के अंदर ऐसा भी कोई वीडियो या कंटेंट या फोटो है जो कम्युनिटी गाइडलाइंस, फेसबुक का कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है, तो वो सब कंटेंट को भी आपको डिलीट करना होगा। आपके पेज के अंदर मिनिमम थ्री लाइव वीडियोस होना ज़रूरी है। अगर आपके पेज के अंदर कोई भी लाइव वीडियोस नहीं है तो रिव्यू में भेजने से पहले मिनिमम थ्री लाइव वीडियोस आप कीजिए, वो आपका गेमिंग भी हो सकता है या आपका नेचर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम थ्री लाइव वीडियोस आप कीजिए और वो भी मिनिमम पाँच मिनट से लेकर पंद्रह मिनट तक आप लाइव कीजिए। और नंबर चार, आपका फेसबुक पेज अगर रील्स से मोनेटाइज हुआ है, उसका वॉच टाइम अगर रील्स से कंप्लीट हुआ है तो रिव्यू में भेजने से पहले मिनिमम पाँच एलिजिबल वीडियो आपको अपना फेसबुक पर आपको रखना होगा। वो वीडियो इन स्ट्रीम एड्स के लिए बहुत ही ज़रूरी है। फेसबुक का जो एलिजिबल क्राइटेरिया है 5000 फॉलोअर, 60,000 वॉच टाइम लास्ट 60 डेज में और 5 एलिजिबल वीडियोस, उनमें से 3 लाइव वीडियोस। तो ये सब आपको रिव्यू पर भेजने से पहले आपको चेक करना होगा और करना होगा। और आपका फेसबुक पेज का इन स्ट्रीम एड्स को अगर आप भेज चुके हो, उसके बाद भी आपका फेसबुक पेज का इन स्ट्रीम एड्स का रिव्यू लटके हुए हैं, अभी तक उसका कोई रिस्पॉन्स मिल नहीं रहा, तो आप एक काम कीजिए, मिनिमम थ्री वीडियो अपलोड कीजिए, three original video with original audio, minimum पाँच मिनट का वीडियो अपलोड कीजिए और थ्री लाइव वीडियो कीजिए, वो भी मिनिमम पाँच मिनट से लेकर पंद्रह मिनट तक। तो देखिएगा ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपका फेसबुक पेज मोनेटाइज हो जाएगा। अगर चार पाँच दिन बीत चुका है फिर भी आपका फेसबुक पेज का इन स्ट्रीम एड्स ऑन नहीं हो रहा है, तो आप एक काम कीजिए, एक दिन के अंदर दो वीडियो अपलोड कीजिए, मिनिमम पाँच मिनट का वीडियो और एक लाइव वीडियो, देख लीजिएगा तुरंत रिस्पॉन्स मिल जाएगा और आपका फेसबुक पेज का इन स्ट्रीम एड्स ऑन हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.